पढ़ने वाले हैं विद्युत धारा। आज एक नया अध्याय स्टार्ट हो रहा है आपका, ठीक है। नया अध्याय हम पढ़ने वाले हैं, अध्याय नंबर तीन है आपके विज्ञान के चैप्टर, आपके विज्ञान की किताब में देखोगे तो बारह नंबर अध्याय है और भौतिकी का जो भा, उसका भाग होता है विज्ञान का आपका, उसका तीसरा नंबर अध्याय है, ठीक है। तो तीसरा नंबर अध्याय हम पढ़ने वाले हैं और स्टार्ट करते हैं विद्युत धारा से। तो विद्युत धारा आपका चैप्टर का नाम है विद्युत। तो विद्युत जो आपका चैप्टर का नाम है, उसका विद्युत का नाम क्या है, उसका मतलब क्या है, ये पहले समझते हैं, उसके बाद हम आगे बढ़ेंगे इस कक्षा, इस चैप्टर में, इस अध्याय में आगे क्या-क्या चीज़ें आएंगी, सभी चीज़ों को हम एक तरफ से देखेंगे, आराम से देखेंगे, प्यार से पढ़ेंगे, समझते हुए चलेंगे। नहीं समझ में आएगा तो फिर से पढ़ेंगे, ठीक है, बिल्कुल परेशान नहीं होना, बस बात सुननी है कि मैं बोल क्या रहा हूँ। तो बच्चों जब विद्युत धारा की बात करते हैं या विद्युत की बात करते हैं तो सबसे पहले विद्युत की बात करते हैं, ठीक है। सबसे पहले हम विद्युत की बात करेंगे, फिर विद्युत की धारा की बात करेंगे। देखो विद्युत धारा अगर बात करें, विद्युत धारा की अगर बात करें तो इसको, इससे जुड़ा हुआ इसका बहुत ही नज़दीकी संबंधी है, जिसके वजह से विद्युत धारा आती है, वो होता है आवेश। थोड़ा सा मैं आवेश के बारे में बताऊंगा, उसके बाद मैं विद्युत धारा पे आऊंगा। तो आवेश बच्चों दो तरह के होते हैं, ठीक है। आवेश दो तरह के होते हैं। जो पहला <laughs> होता है आवेश, जो पहला आवेश होता है ये होता है धनात्मक, ठीक है, जिसको पॉजिटिव आप बोलते हो, ठीक है। और दूसरा होता है ऋणात्मक। दूसरा क्या होता है बच्चों? दूसरा होता है ऋणात्मक, ठीक है, ऋणात्मक और धनात्मक। तो धनात्मक तथा ऋणात्मक जो हुए आवेश हैं ये, इसको ऋणात्मक, यहां भी ऋणात्मक लिख देता हूं मैं, ऋणात्मक, ये दो तरह के आवेश होते हैं। और विद्युत धारा जो होती है ये चालकों में पाई जाती है। देखो आवेश हैं, आवेश रुके जब तक रहेंगे, जब तक ये आवेश स्थिर रहेंगे, स्थिर रहेंगे तो कोई धारा नहीं होगी, ठीक है, कोई विद्युत धारा, विद्युत धारा नहीं बहेगी, ठीक है। लेकिन जैसे ये चलने लगते हैं, अब चलने के लिए इनको क्या चाहिए? चालक। देखो पदार्थ की, पदार्थ को मैं बता देता हूं, पदार्थ जो होते हैं यहां पर तीन, दो तरह के यहां पर होते हैं, एक तो चालक और दूसरा होता है बच्चों कुचालक, ठीक है। तो चालक पदार्थ और कुचालक पदार्थ में अंतर क्या है, इसको आवेश को समझ लिया आपने। आवेश दो तरह के होते हैं, जिन पर धनात्मक और ऋणात्मक आवेश होते हैं। एक पर एक धनात्मक तरह के होते हैं, ऋणात्मक तरह के होते हैं, ठीक है, बिल्कुल यही आपको जानना है, इतना ही आवेश के बारे में आपको जो जानना आ, बाकी है। आवेश के बारे में आप अच्छे तरीके से पढ़ेंगे बारहवीं में, लेकिन आपको इतना ही जान लीजिए, आवेश धनात्मक और ऋणात्मक दो तरह के होते हैं। और स्थिर आवेश, जब तक आवेश रुके हुए हैं कोई विद्युत धारा नहीं बहेगी, कोई धारा प्राप्त नहीं होती है। अब लेकिन धारा के बहने के लिए रास्ता चाहिए होगा, तो देखो चालक जो होते हैं इसमें आवेश प्रवाह जो होता है, आवेशों का प्रवाह जो है, इसमें आवेश प्रवाह संभव है या होता है, ठीक है। आवेश प्रवाहित हो सकते हैं, जैसे लिख देता हूं, प्रवाहित होते हैं, ठीक है। और इसमें आवेश का प्रवाह, आवेश प्रवाहित नहीं हो सकते, आवेश प्रवाहित नहीं हो सकते, नहीं हो सकते। तो दो तरह के बन गए। अब आवेश जिससे प्रवाहित हो सकते हैं वो है चालक, और जिससे प्रवाहित नहीं हो सकते वो है कुचालक। चालक और कुचालक की परिभाषा आपको अलग अलग जगह पर अलग अलग तरह की मिलती रहेगी। यहाँ पर हम आवेशों का प्रवाह देख रहे हैं, तो जिससे आवेश हमारे प्रवाह कर पाएंगे वो हमारे लिए चालक कहलाएंगे, और जिससे नहीं करेंगे वो कुचालक कहलाएंगे। सिर्फ इतना ही याद रखना है आपको, ठीक है, इतना ही लिखना है। ऊष्मा वाला जब अध्याय पढ़ते हैं तो वहां हम क्या बोलते हैं, वहां हम बोलते हैं जिसमें ऊष्मा का संवहन हो जाता है एक जगह से दूसरी जगह, ऊष्मा प्रवाहित हो जाए। एक जैसे लोहे की एक रॉड ले लो, लोहे की जैसे सरिया है, सरिया का टुकड़ा एक लो, एक तरफ गर्म करो तो एक तरफ दूसरे तरफ भी अपने आप गर्म हो जाएगा। या जो घर में मम्मी और बहनें आपकी जो खाना बनाती हैं, या आप भी बना के भी देखे होंगे, तो जो कलची होती है जिसे चलाती हैं वो खाना बना रही होती हैं, वो गर्म हो जाता है क्योंकि वो आंच में होता है, आग में होता है। या जो चिमटा होता है, लोहे के जो चिमटे होते हैं, उनसे जब रोटियां गर्म की जाती हैं, पकाई जाती हैं, तो क्या होता है, एक जगह चिमटे का आगे वाला भाग उसमें होता है, ठीक है, चिमटे का आगे वाला भाग आग में होता है, लेकिन पीछे वाले भाग पर, पीछे वाले भाग पकड़े जहां पकड़े होते हैं वो भी धीरे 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 गर्म हो जाता है जब बहुत देर तक चलाते रहो, ठीक है, बहुत देर तक खाना पकाते रहो। तो होता क्या है, ऊष्मा वहां से अंदर से अंदर होते, अंदर से पास होते हुए चलते हुए चलते हुए इधर तक आ गई, मतलब जहां पर पकड़ा हुआ है हैंडल जहां है वहां तक आ जाती है, ठीक है। और इसी वजह से वो गर्म हो जाता है तो हम छोड़ देते हैं, जल जाता है, हाथ जल जाता है, ठीक है। तो वहां पर ऊष्मा का प्रवाह को, जहां पर ऊष्मा का प्रवाह होता है वो चालक कहलाता है, और जिसमें नहीं प्रवाह होता है जैसे लकड़ी है वो कुचालक है। तो यहाँ भी चालक का कुछ उदाहरण देख लेते हैं, जैसे कि धातुएं जो होती हैं, धातुएं, और ये अधातुएं होती हैं। इनके बारे में तो आप पढ़ चुके हैं, पढ़ चुके हैं कक्षा नौवीं में भी। अच्छा, अधातुएं लिखना है, ठीक है, अधातुएं। तो धातुएं जो होती है वो चालक होती हैं और अधातुएं जो होती है वो कुचालक होती हैं। जैसे इसमें नाम लूं मैं, जैसे लोहा, सोना, चांदी, एल्यूमिनियम, ठीक है, और क्या हो सकता है, एल्यूमिनियम। एल्यूमिनियम के बाद क्या आएगा बच्चों, एल्यूमिनियम बाद मान लो तो कॉपर, या इसको बोलते हैं तांबा, ठीक है। तो इस तरह की जो धातुएं होती हैं इनमें विद्युत का प्रवाह या आवेशों का प्रवाह हो सकता है, ठीक है। आवेश आसानी से, आवेशों का प्रवाह आसानी से हो सकता है या होता है। अब अधातुओं का नाम लें, अगर कुछ नाम लेते हैं, जैसे कि प्लास्टिक, रबर, ठीक है, प्लास्टिक हो गया, रबर हो गया, कांच हो गया, ठीक है, कांच हो गया, इसके बाद लकड़ी हो गई, सूखी लकड़ी, लेकिन लकड़ी आदि, बहुत सारी चीजें इस तरह हैं। तो ये हो गए अधातुएं, इसमें आवेशों का प्रवाह नहीं होता है, ठीक है। अब आवेशों का जो प्रवाह बोल रहा हूं तो आपने कौन किस तरह के आवेश के बारे में पढ़ रखा है? आपने कक्षा आठवीं से पढ़ते हुए आए हैं। कक्षा आठ में एक आपका अध्याय था परमाणु करके था ना, परमाणु, जिसमें डाल्टन वगैरह के बारे में आपने पढ़ा था कि डाल्टन के आ, जो है नियम क्या थे, उनकी उपलब्धता क्या थी और उसकी सीमाएं क्या थी नियम की, मतलब कहाँ कहाँ पर वो फेल हो गए थे, डाल्टन के नियम की क्या सीमाएं थे, क्या गलतियां थीं, तो ये आपने पढ़ा था। उसके बाद आपने पढ़ा था नील्स बोर के बारे में, फिर आपने पढ़ा था रदरफोर्ड के बारे में, ठीक है। तो वो सारी चीज़ें आपने कक्षा आठवीं से पढ़ ली है, कक्षा आठवीं में भी पढ़ा, फिर कक्षा नौवीं में भी आपने देखा आवर्त सारणी पढ़ी, वहाँ पर इलेक्ट्रॉनों के बारे में जाना, आठवीं में इलेक्ट्रॉन के बारे में जाना। तो इलेक्ट्रॉन के बारे में हम बात करेंगे, किसके बारे में बात करेंगे बच्चों? इलेक्ट्रॉन। अब इलेक्ट्रॉन जो होते हैं इसको ई माइनस से प्रदर्शित करते हैं, आप जानते हैं, ई के इसके घात माइनस, मतलब ये जो होता है ऋणावेशित होता है, ठीक है, निगेटिव, या इसको बोलते हैं ऋण आवेशित, ऋणात्मक आवेश होता है या ऋण आवेशित होता है, ठीक है, ऋण आवेश होता है, ठीक है, या इसी को ऐसे लिखते हैं ऋण आवेश, ऋणावेश, ऋणावेश, ऋण और आवेश को एक साथ लिखो तो ऋण आवेश या ऋणावेश बोलते हैं, ठीक है। तो ऋण आवेश होता है, कितना होता है? एक कोटि का, एक कोटि का, या इसका इसका अगर मान लिखे तो ये होता है, ये होता है कितना होता है ये बच्चों? ये होता है एक दशमलव छः सात गुणे दस की घात माइनस उन्नीस कूलाम के। अब आप कहेंगे कूलाम क्या है? तो कूलाम जो होता है, कूलाम जो होता है बच्चों, ये क्या होता है? आवेश का मात्रक होता है, आवेश का मात्रक होता है। तो आवेशों का मात्रक या आवेश, जितने भी तरह के आवेश होते हैं सबका मात्रक जो होता है कूलाम। जैसे आप कोई चीज़ तौलने जाते हैं, जैसे किलोग्राम आप बोलते हैं, मान लो कि आपको आलू लेना है आलू वाले से, सब्जी वाले से, तो आप बोलते हैं कि पाँच किलो आलू चाहिए, या आपको दूध लेना है तो एक लीटर दूध चाहिए, ऐसा बोलते हैं। दूध वाले से आप क्या बोलते हैं? एक लीटर दूध चाहिए, ठीक है, तो ऐसा बोलते हैं। आ, या तेल लेना है तो आधा लीटर तेल चाहिए, आधा लीटर बोलते हैं, ठीक है। इसी तरह से सारी चीज़ें।
तो ग्राम होता है, सेंटीमीटर, जैसे लंबाई नापनी है, कपड़ा लेने जाना है आपको, तो कपड़े में पूछता है कि कितना लंबा कपड़ा काट के दे, थान में से काटता है ना वो लंबा कपड़ा जो होता है उसमें से काट के बोलता है, सपड़ा मान लो आपका स्कूल का ड्रेस सिलवाना है या आपको कपड़ा सिलवाना है, नया नया कपड़ा सिलवाना है, किसी की शादी है, भैया भाभी किसी की शादी है, तो आप क्या करते हैं, नया नया कपड़ा सिलवाते हैं। तो नया कपड़ा जब सिलवाते जाते हैं या सूट सिलवा रहे हैं, पैंट सिलवा रहे हैं, शर्ट सिलवा रहे हैं, कुछ भी, तो आप क्या बोलते हैं दुकानदार को, या दुकानदार आपसे क्या पूछता है, कितने मीटर दूं, ठीक है। मीटर मतलब लंबाई जब देता है नाप के तो वो मीटर की बात करता है, ठीक है। जब वजन नाप के देता है तो किलोग्राम वगैरह की बात करता है। और जब दूरी की बात करते हैं, जैसे मैं बोलूं कि बाजार यहां से, मेरे घर से बाजार जो है, जो बाजार है पास वाली जो बाजार है वो पाँच किलोमीटर दूर है, तो पाँच किलोमीटर, तो किलोमीटर हम नापते हैं, ठीक है, ओके। तो इस तरह से अब कूलाम जो है, आवेश का मात्रक कूलाम होता है। अब कूलाम ऐसे आवेश को अगर देना है तो ऐसा तो बोल नहीं सकते कि एक किलो आवेश, ऐसा तो बोल नहीं सकते एक किलो आवेश या एक लीटर आवेश है, हर चीज़ का अलग अलग है। दूरी को भी नहीं बोल सकते कि एक किलोग्राम दूरी पर मेरा घर है, गलत होगा ना, तो मतलब उसके लिए अलग मात्रक बनाना पड़ेगा, अलग यूनिट बनानी पड़ेगी। तो कूलाम जो है ये मात्रक है किसका, आवेशों का, बिल्कुल। तो आवेश का मात्रक हो गया, आवेश का मात्रक हो गया कूलाम। अब आवेश का मात्रक कूलाम हो गया। अब आगे देखते हैं हमें पढ़ना क्या है, ध्यान रखना हमें पढ़ना क्या है, विद्युत धारा के बारे में। अब आवेशों का प्रवाह जब होगा तभी विद्युत धारा होगी, मतलब जब तक आवेश रुका है तब तक ये बेकार है, किसी काम का नहीं है। अब आवेश चलना चालू किया, ये ऋणात्मक आवेश। अब देखो मैंने ऋणावेश क्यों बताया था, ऋणात्मक आवेश ये बताया क्योंकि कोई भी जो धातु होती है ना, धातु के अंदर पाए जाते हैं छोटे छोटे ये आवेश जो कि होते हैं ऋणात्मक आवेश, ठीक है। बहुत सारे इलेक्ट्रॉन, बहुत सारे, ये सभी इलेक्ट्रॉन हैं जितने मैंने डॉट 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 बनाया, काला काला जो गोला बनाया है, बिंदी रखी है, ये सभी क्या हैं, ऋणात्मक आवेश, मतलब बहुत सारे से भरे होते हैं, बहुत सारे करोड़ों अरबों अरबों खरबों होते हैं। अगर छोटा सा इतना बड़ा मैं तार ले लूं तो इसी इसी में मैं लगभग हजारों लाखों इलेक्ट्रॉन होंगे, ठीक है। तो करोड़ों इलेक्ट्रॉन इतने में हैं। तो अब ये होता क्या है, ये रुके हुए हैं, ये रुके हुए हैं, क्यों? क्योंकि इस पर कोई किसी का बल या किसी का दाब नहीं लगता। जैसे कोई वस्तु रुकी है, कोई वस्तु रुकी है तो उसको चलाने के लिए क्या होता है, उसको धक्का देना पड़ता है या उसको पकड़ खींचना होता है, तभी वो चलती है। अब इलेक्ट्रॉनों को वहां पर धक्का कौन दे, कैसे चलाए, ये तो रुके हैं भाई, लोहे के अंदर हैं, हम ऐसा भी नहीं करते कि हाथ से हाथ मार दे, क्योंकि ये इतने छोटे हैं कि ना तो हम आंख से देख सकते हैं ना तो सूक्ष्मदर्शी देख सकते हैं, तो हम हाथ से तो इस पर बल ही लग, बल लगा ही नहीं सकते। तो कोई चीज ऐसी होनी चाहिए जो इनको दौड़ा दे, और दौड़ा देगी तभी हमें करंट मिलेगी, विद्युत धारा मतलब करंट, ठीक है। अब चाहे जिधर दौड़िए, ऊपर नीचे आगे पीछे, हमें करंट से मतलब है, इनसे दौड़ने से मतलब है। जब दौड़ना स्टार्ट कर देंगे तभी। तो जो चालक होते हैं, चालक में क्या पाए जाते हैं, चालक में ये याद रखना, चालक में पाए जाते हैं मुक्त आवेश, ये इलेक्ट्रॉन ही मुक्त आवेश कहलाते हैं, ठीक है, मुक्त आवेश, ठीक है। तो ये मुक्त आवेश जो है वो चालक के अंदर बहुत सारे भरे होते हैं। अब इनको चलाने के लिए क्या करना होता है हमें, देखो इनको चलाने के लिए क्या करते हैं, हम एक बैटरी लाते हैं या एक सेल लेके आते हैं। मान लो कि ये तार है, ये इस तरह की मोटाई का तार है, थोड़ा इसको लंब, थोड़ा सा बड़ा बनाते हैं इसको, ठीक है, थोड़ा बड़ा बनाते हैं। मान लो ये तार है, थोड़ा मोटा सा देख लो, ये तार है, इसको मैं मोटा सा बड़ा सा दिखा रहा हूँ तार, ठीक है, मान लो सरिया जैसा है। अब इसके अंदर बहुत सारे आवेश है, इस तरह से इलेक्ट्रॉन हर जगह फैले हुए हैं, हर जगह इस तरह से फैले हुए हैं, कहीं ना कहीं फैले हुए हैं। अब ये फैले हुए हैं। अब होगा क्या, जैसे ही मैं यहाँ पर एक बैटरी लगाऊंगा, धन सिरा और ऋण सिरा, या सेल लगा रहा हूँ, मान लो ये सेल लगा रहा हूँ मैं, ये क्या है, एक सेल है। सेल से इसको जो है जोड़ दिया, सेल से जैसे जोड़ा तो धनात्मक सिरे से क्या निकलेगी, आ, आ, करंट निकलेगी। धनात्मक सिरे से क्या निकलेगा, करंट निकलेगा। करंट जो निकल रहा है ये इधर से निकल रहा है, किधर से, धनात्मक सिरे से करंट निकल रही है, इसको आई से धारा निकल रही है, करंट, ठीक है। धारा इधर से निकल के ऐसे जा रही है तार से इस तरह से, और इसके अंदर जैसे ही गई तो जो इलेक्ट्रॉन है ना, इलेक्ट्रॉन वो किधर भागेंगे, इस पर एक बल का अनुभव करेंगे, ये इन पर एक बल लगेगा इलेक्ट्रॉन पर, किधर, अंदर की तरफ, जिस तरफ से करंट आ रही है, ये करंट इनको खींच लेगी, इधर ऐसा खींच लेगी, सब आगे की तरफ भागना चालू कर देंगे, सब आगे की तरफ भागेंगे, ठीक है, सब आगे की तरफ। तो इलेक्ट्रॉन इधर से इधर आ रहे हैं, इलेक्ट्रॉन इधर से इधर आ रहे हैं, लेकिन करंट ऊपर जा रही है, करंट आई जो है, करंट मतलब धारा जो है वो ऊपर जा रही है, धारा को क्या बोलते हैं, करंट, करंट लग, देख बोलते हैं ना करंट लग गई, तो यह आई धारा ऊपर जा रही है। अब ये करंट इधर आ रही है आगे, क्योंकि आगे जाएगी, इधर से लौट के आएगी और इधर करंट घुस जाएगी इसके अंदर। लेकिन इलेक्ट्रॉन क्या हो रहे हैं, इसके उल्टा जा रहे हैं, इलेक्ट्रॉन क्या कर रहे हैं, उल्टा जा रहे हैं। ऋणात्मक सिरे से इलेक्ट्रॉन निकल रहे हैं, धनात्मक सिरे से धनावेश निकल के ऊपर जा रहे हैं। तो धनावेशों की जो दिशा होती है करंट की दिशा में होती है, धनावेशों की दिशा दिशा विद्युत धारा की दिशा में होती है, विद्युत धारा की दिशा होती है। धनावेशों की दिशा जो होती है वही विद्युत धारा की दिशा होती है, ठीक है। मान लिया गया कि भाई जिधर धनावेश दौड़ेंगे उधर विद्युत धारा होगी और इधर ही दौड़ते हैं, ठीक है। और ऋणावेश जो होते हैं, ऋणावेश सदैव, ऋणावेश जो होते हैं ये सदैव धारा की दिशा के, धारा की दिशा के विपरीत दिशा में गमन करते हैं। ठीक है, ऋणावेश मतलब इलेक्ट्रॉन, ऋणावेश मतलब इलेक्ट्रॉन, इलेक्ट्रॉन हरदम जिधर विद्युत धारा जाएगी उसके उल्टा इलेक्ट्रॉन, मतलब ट्रांसफार्मर से आपके घर में जब, जब आपके घर, घर में ट्रांसफार्मर से, अ, करंट आती है, विद्युत आती है, तो आपके घर से अर्थिंग जिसको बोलते हैं, अर्थिंग मतलब अर्थ से निकलकर नीचे जमीन से निकलकर क्या जाते हैं, इलेक्ट्रॉन ट्रांसफार्मर की ओर जाते हैं। ठीक है, तो इस तरह से करंट बहती है। ठीक है, तो ये हो गया। अब यहां पर आपने देखा धनावेश की दिशा जो होती है विद्युत धारा की दिशा होगी। तो विद्युत धारा होती क्या है, अगर आपको बताना है भाई विद्युत धारा क्या है तो आप कैसे बताओगे? तो विद्युत धारा की मैं परिभाषा लिख देता हूं, बड़ा अच्छी सी परिभाषा है। विद्युत धारा की परिभाषा की अगर मैं बात करूं तो विद्युत धारा की परिभाषा होती है एकांक समय में, एकांक समय में प्रवाहित आवेशों की संख्या को, आप नहीं, एकांक समय प्रवाहित आवेशों, हाँ, की संख्या को विद्युत धारा कहते हैं, या इसी को लिखा जाता है आवेशों के प्रवाह को विद्युत धारा कहते हैं। यहां संख्या हट जाएगा, एकांक समय प्रवाहित आवेशों को विद्युत धारा कहते हैं या आवेशों के प्रवाह को विद्युत धारा कहते हैं। ये परिभाषा है आपकी। ठीक है, किसकी परिभाषा है ये, विद्युत धारा क्या होता है आपसे पूछा जाए तो ये दोनों में से कोई भी आप परिभाषा लिख देंगे, पूरा का पूरा नंबर आपको मिलेगा। अब इसको अगर सूत्र के रूप में लिखना है, सूत्र रूप में या गणितीय रूप में, गणितीय रूप में, गणितीय रूप में लिखना है तो इसको मैं लिख सकता हूं, इसको मैं लिख सकता हूं कि अगर अगर Q आवेश एकांक समय एकांक समय T में प्रवाहित होते हैं तो विद्युत धारा I क्या होगी? होगी, क्या होगी? I बराबर इन दोनों के गुणनफल के, Q गुणे Q गुणे T के। आ, माफ करिएगा, ये होगी, यहाँ से गलत हो गया, ये एकांक समय में प्रवाहित हो रहे हैं ना, तो ये गुणे हो जाएगी, ये हो जाएगी Q बटे टी के, ठीक है। ये हो गया इसका सूत्र, I बराबर Q बटे टी के। या आवेश का मान निकालना है, कितने आवेश प्रवाहित हो रहे हैं, अगर आपको धारा दे दी, विद्युत धारा का मान दे दिया और समय दे दिया कितने समय समय तक जो करंट बह रही थी वो इतना थी, तो आवेश की संख्या बताओ, तो Q बराबर आप लिख सकते हो I T के, Q बराबर I T। ये दोनों सूत्र है, ये विद्युत धारा का सूत्र है या इसी को बोलते हैं, ये वाला जो सूत्र है या ऊपर वाला जो सूत्र है, दोनों Q तथा Q मतलब आवेश तथा, इसको मैं आवेश लिख देता हूं, आवेश तथा धारा में संबंध, ठीक है, आवेश तथा धारा में संबंध। तो ये हो गया आपका Q बराबर I T या I बराबर Q बटे टी के। ये विद्युत धारा का सूत्र है, ये याद रखना बहुत इंपॉर्टेंट है बच्चों, ये बहुत इंपॉर्टेंट है याद रखना। ये इस पर सवाल बनते हुए दिखेंगे आपको, बहुत सारे सवाल इस पर आपको लगाने पड़ेंगे, मैं करवाऊंगा, आपकी प्रैक्टिस हो जाएगी, ठीक है, तो ये याद रखना। अब यहाँ पर अगर मैं बात करूं तो आवेशों का प्रवाह को बता दिया क्या होती है, विद्युत धारा। जब आवेश रुके हुए हैं तो कोई विद्युत धारा नहीं होगी, जब वो चल रहे हैं तो विद्युत धारा वो बन जाते हैं, ठीक है। आवेश ही विद्युत धारा होते हैं, जब तक आवेश रुके हैं, रुके होते हैं तो उनके पास धारा का गुण नहीं होता, जब वो चलना चालू करते हैं तो वे एक विद्युत धारा बना देते हैं, ठीक है, वो एक विद्युत धारा उत्पन्न करते हैं, विद्युत धारा उत्पन्न करते हैं, ठीक है। अब देखो विद्युत धारा उत्पन्न करते हैं, आवेश हैं, चल रहे हैं। अब यहां पर इसका मात्रक भी होना चाहिए, तो इसका मात्रक लिखो। अब देखो आ, इसका नहीं, किसका मात्रक निकालना है हमें, हमें निकालना है विद्युत धारा का मात्रक। तो विद्युत धारा का मात्रक मात्रक तो क्योंकि I बराबर क्या है, Q बटे टी के। अब इसका Q मतलब आवेश, ये क्या है, आवेश बटे आवेश बटे समयांतराल या समयांतराल समयांतराल मतलब समय। तो आई मतलब विद्युत धारा, जो धारा विद्युत धारा होगी, विद्युत धारा आई बराबर आ जाएगी। आवेश का मान कितना है, आवेश का मात्रक कितना होता है, कूलाम। मैंने बताया ना आवेश का मात्रक क्या होता है, कूलाम। और बटा समय का मात्रक क्या होता है, समय किट में देखते हैं, समय की छोटी इकाई क्या है, सेकंड। तो कूलाम प्रति सेकंड, ठीक है, विद्युत धारा का मात्रक हो गया, आई का मात्रक हो गया कूलाम प्रति सेकंड, ठीक है। और कूलाम प्रति सेकंड को बोलते हैं एम्पियर। ये इसको मैं फिर से लिख देता हूं, आई बराबर ये बन जाता है एम्पियर के। तो एम्पियर क्या है, एम्पियर को बड़े ए से निरूपित करते हैं, बड़े ए से। और ये जो एम्पियर होता है, एम्पियर कहलाता है विद्युत धारा का एसआई मात्रक, धारा का मात्रक जो होता है ये कहलाता है एम्पियर, या इसको ए बोलते हैं। सही से सुनना, ये सारी चीजें क्विज में आ सकती हैं, ठीक है, क्विज में आ सकती है, ये सारी चीजें सही सुनना है आपको, ठीक है। तो मैंने बताया आपको कि विद्युत धारा का मात्रक एम्पियर हो गया, कूलाम किसका मात्रक है, आवेश का, ठीक है, आवेश का मात्रक देखो, आवेश का मात्रक क्या हो गया, कूलाम, और समांतराल का मात्रक सेकंड हो गया, ठीक है। तो ये आ गया। अब यहाँ पर इतनी सारी चीजें आपको बता दी मैंने, पता चल गया आपको एम्पियर क्या होता है, कूलाम क्या होता है, सब चीजें निकल आई। क्यू बराबर आई टी होता है, आई बराबर क्यू बटे टी के होता है, ठीक है। तो यहाँ पर ये सारी चीजें जो आपने सीखी, इतना ही आपको सीखना है, इतना ही सीखना है आपको। आ, पदार्थ क्या होते हैं, दो तरह के होंगे, चालक कुचालक, ठीक है। और विद्युत धारा के बारे में हमने देखा, भाई नया चैप्टर चल रहा है आपका, तो ये सारी चीजें हो गई। अब आपके सामने पहला क्विज आ रहा है, उसके लिए रेडी रहिएगा बच्चों, ठीक है। पहला क्विज आ रहा है, इसका आप आंसर सही करिएगा, जो मैंने पढ़ाया यही पूछूंगा, इसके अलावा कुछ नहीं पूछूंगा। तो पहला क्विज ये बताइए आप कि आवेशों का प्रवाह कहाँ हो सकता है, किसमें हो सकता है, चालक में हो सकता है, कुचालक में हो सकता है, या अर्धचालक में हो सकता है। आवेशों का प्रवाह मतलब है मुक्त आवेशों का प्रवाह, मुक्त आवेश का प्रवाह किसमें हो सकता है। अब अगले पे चलते हैं बच्चों। एकांक समय में ये बोल रहा है, एकांक समय में किसी विशेष क्षेत्र से प्रवाहित आवेशों का परिमाण क्या कहलाता है।
आगे चलो बच्चों, विद्युत प्रवाह की दिशा होती है किधर से किधर होती है? ऋणात्मक आवेश की दिशा में होगी, धनात्मक आवेश की दिशा में होगी, इलेक्ट्रॉन प्रवाह की दिशा में होगी या धनात्मक तथा ऋणात्मक दोनों तरफ। जल्दी बताइए बच्चों, जल्दी। तीसरा प्रश्न आपके सामने है। अब चौथा प्रश्न आ रहा है आपके सामने। चौथे प्रश्न में क्या दिया है? सही संबंध है। क्या है सही संबंध? जो भी आपको पता है, अभी मैंने बताया था। तो बच्चों आपका टाइम खत्म हो चुका है, मैं बता देता हूं कि इसका कौन सा आंसर होगा। ठीक है, देखो पहले का आंसर मैं बता देता हूं आपको। पहला जो प्रश्न है आपका, पहला पहला प्रश्न क्या बोल रहा है? पहला प्रश्न बोल रहा है कि आवेशों का प्रवाह हो सकता है। तो मैंने आपको पहले ही बताया कि आवेशों का प्रवाह सिर्फ और सिर्फ चालकों में हो सकता है। किसमें हो सकता है? चालकों में। तो ए नंबर इसका सही आंसर है। बी पे चलते हैं। एकांक समय में किसी विशेष क्षेत्र से, एकांक समय में किसी विशेष क्षेत्र से प्रवाहित आवेशों का परिमाण होता है। परिमाण मतलब संख्या, जो भी परिमाण बह रहे हैं, तो वो क्या कहलाता है? देखो Q बराबर मैंने लिखा था I T के, यही सूत्र था। तो I बराबर क्या हो जाएगा? Q बटे टी के, यही होगा। यहां पर मैं देख पा रहा हूं कि जो करंट I है, धारा है, वो अनुक्रमानुपाती है I के, ठीक है। तो आई क्यू के अनुक्रमानुपाती है क्यू के, तो मतलब धारा जो होती है, धारा ये अनुक्रमानुपाती है आवेश के। तो यहां पर आवेशों का परिमाण किसके परिमाण के बराबर होगा? विद्युत धारा के, विद्युत धारा के बराबर है, तो विद्युत धारा के आंसर होगा। जो चीजें पढ़ाया है वही आएगा आंसर, मैंने बताया था। ए नंबर करेक्ट आंसर है। अगला चलो, विद्युत प्रवाह की दिशा होती है। मैंने बताया कि जब विद्युत प्रवाह अगर आगे की तरफ हो रहा है, अगर आई आगे बढ़ रही है तो इलेक्ट्रॉन जो होंगे वो पीछे जाएंगे। तो मतलब इलेक्ट्रॉन पीछे रहा है मतलब धनात्मक जो आवेश हैं, धनावेश जो हैं वो आगे चल रहे होंगे। धनात्मक आवेश की दिशा में धारा की दिशा होती है। कहाँ लिखा है धारा की दिशा? धनात्मक आवेश की दिशा में, बी नंबर, बी सही है। आगे चलो बच्चों, चौथा सही संबंध है Q बराबर I T, ये तो आपको पता ही है, अभी बार बार लिखा मैं Q बराबर I T, मतलब जो आवेश होते हैं ये बराबर होते हैं जो विद्युत धारा प्रवाहित हो रही है और उसमें गुणा कर दो समय में, जितने समय प्रवाहित हो रहे हैं तो आवेशों की संख्या मिल जाएगी। आवेशों की संख्या नहीं, आवेशों का परिमाण, माफ करना, ये आवेशों का परिमाण होगा।
आवेशों का परिमाण, ठीक है। तो आवेशों का परिमाण होता है Q बराबर I T, मतलब विद्युत धारा गुणे समय, समय से जितने समय तक बह रहे हैं। मान लो पाँच सेकंड तक एक, एक तार है, एक तार है, इस तार में पाँच सेकंड टी बराबर पाँच सेकंड तक इसको बैटरी से जोड़ दिया, एक बैटरी से जोड़ दिया, ये धन हो गया या सेल से जोड़ दिया, धन हो गया, ऋण हो गया, इससे जोड़ दिया, तो इधर क्या होगा, धनात्मक की तरफ से धारा निकलेगी, करंट निकलेगी और इस पे से होते हुए इस तरह से लौट आएगी, ठीक है। तो ये होगा। अब आपके सामने अच्छा विद्युत परिपथ तथा आरेख, दूसरा जो टॉपिक है इसका आज हम पढ़ने वाले हैं, विद्युत परिपथ तथा आरेख। विद्युत परिपथ तथा आरेख की बात करें तो देखो विद्युत परिपथ ऐसा पथ, देखो इसका मतलब है, इसका मतलब क्या निकल रहा है, ऐसा पथ, विद्युत परिपथ होता क्या है, ऐसा पथ, पथ मतलब रास्ता, पथ मतलब रास्ता जिस पर, जिस पर आवेश चल सके या आवेश प्रवाहित हो सके, या आवेशों के प्रवाह के पथ को वैद्युत परिपथ कहते हैं, ऐसा बोल सकते हैं, ठीक है। तो इसको ऐसे छोड़ दो, ऐसा रास्ता होना चाहिए जहां पर जिस, जिसके, जिस रास्ते से आवेश जाते हैं, ठीक है, आवेश प्रवाहित जहां से हो रहे हैं वो रास्ता विद्युत परिपथ कहलाता है। अब इसका आरेख भी देखेंगे कि इसका आरेख क्या होता है, कैसे होता है, कैसे बनाते हैं, ठीक है, तो इसको हम समझेंगे। तो वैद्युत परिपथ की बात करें तो एक वैद्युत परिपथ अगर मैं बताऊं तो विद्युत परिपथ को सही से मैं बता पाऊंगा अगले lecture में। मान लो एक बल्ब है, ठीक है, ये एक बल्ब है, इसको जलाना है, ऐसे ही जल रहा है, मान लो पहले से जल रहा है, ये, ये जल रहा है, इस तरह से रोशनी निकल रही है इसकी, थोड़ा सही से बना लेते हैं। मान लो ये एक बल्ब है, ठीक है, और ये इस तरह से जल रहा है, इस तरह से ये जल रहा है, और ये जल क्यों रहा है, क्योंकि इसको एक बैटरी से या सेल से जोड़ रखा है, ये जोड़ दिया, ये जोड़ दिया तो इसमें से विद्युत धारा निकलेगी, आई निकलेगी, इधर जाएगी, इधर जाएगी, इधर जाएगी, इधर जाएगी, और ये करंट निकल के दौड़ रही है। सेल के अंदर क्या है, करंट है, और ये दौड़ रहा है, तो बल्ब जलने लगा, ठीक है। तो यहाँ पर इसको पूरे को बोलते हैं विद्युत परिपथ। ये एक तरह का परिपथ है, ठीक है। परिपथ मतलब कि ऐसा रास्ता जो कहीं पर रुका हुआ नहीं है, विद्युत प्रवाह को रोके ना, मतलब उसमें से विद्युत आसानी से प्रवाहित हो सके, ठीक है, या आवेशों का प्रवाह आसानी से हो सके। तो आवेशों का एक रास्ता होता है विद्युत परिपथ, जिस पर आवेश दौड़ते हैं, जिसमें आवेश दौड़ सकते हैं, ठीक है बच्चों, ठीक है। अब इसका कुछ निरूपण देखते हैं। आरेख, आरेख मतलब प्रतीक, कुछ प्रतीक समझने हैं आपको, कुछ प्रतीक मैं आपको समझाता हूं। विद्युत परिपथ या इस अध्याय में आपको कुछ प्रतीकों की आवश्यकता होगी, वो कौन-कौन से होंगे। तो जो पहला है, जो पहला है वो है, आ, प्रतिरोध का, प्रतिरोध मतलब होता है रुकावट, ठीक है। तो रुकावट को कैसे दर्शाते हैं? ऐसे ऊंचा खाली ऊंचा खाली, ऐसे जिग जैग जिग जैग, ये है प्रतिरोध का चिन्ह। ए और बी बिंदुओं के बीच में प्रतिरोध जुड़ा है, ऐसा मान के चलेंगे, ठीक है। ये हो गया। दूसरा आएगा सेल का। सेल कैसे दर्शाते हैं सेल को? सेल में एक दो डंडी होती है, एक डंडी बड़ी होगी एक छोटी। तो एक धनात्मक बड़ी वाली धनात्मक डंडी बोलते हैं, धनात्मक सिरा, और ऋण वाला जो होता है छोटा वाला, और जो छोटा वाला होता है ऋणात्मक सिरा, ठीक है। ये भी मान लो ए और बी बिंदुओं के बीच में जुड़ा है, सभी को ए, ए बिंदु के बीच में जोड़ देते हैं, ठीक है। तीसरा है बैटरी। बैटरी क्या होता है? बैटरी की परिभाषा होती है दो या दो से अधिक सेलों के संयोग को क्या बोलते हैं? बैटरी बोलते हैं। तो देखो ये था इस तरह, अब इसमें एक और सेल जोड़ दो, अब ये जब दो सेल मैंने जोड़ दिया तो ये बैटरी बन गया, ठीक है। या इसमें मैं और जोड़ दूं, ये देखो ये हो गया बैटरी। बैटरी का चिन्ह इस तरह से बनाना है आपको, ठीक है। ये ए और बी बिंदु, कुछ भी लिख सकते हो, पी क्यू बिंदु, आर एस बिंदु, एम एन बिंदु, कुछ भी लिख सकते हो आप। चौथा बैटरी हो गया, सेल हो गया। अब प्रतिरोध मतलब एक प्रतिरोध हो गया, एक परिवर्ती प्रतिरोध। <coughs> परिवर्ती प्रतिरोध, परिवर्ती प्रतिरोध मतलब ऐसा प्रतिरोध जो परिपथ में जुड़ा है, जिसको हम बदल सकते हैं टाइम के साथ, समय के साथ, जिसको हम बदल सकते हैं। तो इसको बोलते हैं, इसको इस तरह से दर्शाते हैं, इसको ऐसे या इसको ऐसे फिर काट देते हैं। प्रतिरोध ही होता है लेकिन इसको ऐसे लाइन काट देते हैं, या या इसी को ऐसे बना देते हैं, या इसी को इस तरह से दिखाया जाता है, और यहाँ से एक तार ले आके दिखाते हैं, इस पर ऐसे टच होता है ये इस तरह से, इसको बोलते हैं परिवर्ती प्रतिरोध, ठीक है। या इसी को दोनों को मिला के बोलते हैं, क्या बोलते हैं? लोड रेजिस्टेंस, या इसको इंग्लिश में बोलते हैं L O A D, load resistance, resistor, ठीक है। लोड रजिस्टर, रजिस्टर का रेजिस्टेंस होता है, ठीक है। और चार के बाद पांचवा क्या होता है? खुली कुंजी। खुली कुंजी, खुली कुंजी क्या होती है? परिपथ में बटन, कुंजी मतलब बटन, खुली कुंजी मतलब ये खुली है, ठीक है। बंद कुंजी पांचवा के बाद छठवां बंद कुंजी क्या होगी? बंद कुंजी मतलब ये बीच में बिंदी आ जाएगी और ये बंद कुंजी है, इसी तरह है, बस इसके बीच में बिंदु आ गई है, ठीक है। ये भी ए बी बी, ए और बी बिंदु के बीच में जुड़ी है, ये भी ए और बी बिंदु के बीच में जुड़ी है, कहीं भी मान लो, तो ये बंद कुंजी हो गया। इसके आगे दिखा सकते हैं सातवां जो होता है, ये बल्ब को दिखा सकते हैं।
बल्ब दो तरह के होते हैं, जलता हुआ और ये जलता हुआ है और ये बुझा हुआ, ठीक है। यह है जलता हुआ, ये बंद है, ठीक है। एक जलता हुआ बल्ब है, बल्ब का चित्र है, एक बंद बल्ब का चित्र है, ठीक है। तो ये हो गए विद्युत परिपथ में कुछ उपयोग होने वाली बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज़ें जो हम हैं यूज़ करेंगे। अगर बीच में मुझे कुछ और याद आ जाता है कि आ, ऐसा एक आध प्रतीक और आपको बताने चाहिए या होना चाहिए था, अगर मैं भूल रहा हूँ यहाँ पर, तो जब होगा तो मैं बता दूंगा, जहाँ पर याद आएगा या जहाँ पर काम पड़ेगा तो मैं आपको बीच में वहीं पर बता दूंगा, ठीक है। तो आज की क्लास में यही सब था। अब आपके सामने दूसरा क्विज आएगा, इसको ध्यान से पढ़ लेना, ये क्या चीज़ें हैं, लोड रेजिस्टेंस वगैरह क्या है, ये मैं बाद में बताऊँगा, बस इसके प्रतीकों के चिन्ह आपको पता होने चाहिए, ठीक है। ये यूज़ में आएंगे। तो ये आ गया दूसरे क्विज का पहला प्रश्न आपके सामने। वैद्युत आवेश का मात्रक होता है, इसमें पूछ रहा है वैद्युत आवेश का क्या मात्रक होता है बच्चों। न्यूटन होता है, एम्पियर होता है, कूलाम होता है या जूल होता है। मैंने बताया है आपको, मैंने आपको बताया है, झूठ मत बोलिएगा, मैंने आपको बताया है, ठीक है। चलिए अब अगले प्रश्न पे चलते हैं। ये रहा आपके सामने अगला प्रश्न। इसमें बोल रहा है कि वैद्युत धारा का मात्रक क्या होता है। अभी तक आवेश का मात्रक पूछ रहा है, वैद्युत धारा का मात्रक पूछ रहा है। तीस सेकंड है आपके पास, आराम से आप आंसर कर सकते हैं। अगला प्रश्न, अगला प्रश्न है, एक माइक्रो एम्पियर को क्या लिख सकते हैं? माइक्रो वही होता है, एम्पियर एम्पियर होता है। देखिए ये थोड़ा सा मैंने जानबूझ के दिया है कि आप दिमाग लगाते हैं या नहीं, आंख मूंद के ही काम करते हैं। अगला, विद्युत धारा के सतत तथा बंद पथ को कहते हैं। सतत मतलब लगातार और बंद, यह विद्युत धारा की बात कर रहा है, सतत तथा बंद पथ होना चाहिए विद्युत धारा का, तो क्या कहलाता है? मैं बताता हूं एक तरफ से सभी को, पहले पांचवें पे आ जाते हैं। वैद्युत आवेश का मात्रक होता है बच्चों, यहां पर पूछा है वैद्युत आवेश का मात्रक क्या होता है, ठीक है। तो वैद्युत आवेश का मात्रक होता है कूलाम। आवेश का मात्रक पूछ रहा है ना, Q बराबर I T जो हमने लिखा था, इसमें से Q का मात्रक पूछ रहा है, आवेश का मात्रक Q बराबर होता है आवेश और आवेश का मात्रक कूलाम होता है, ठीक है। अगले पे चलते हैं। विद्युत धारा का मात्रक होता है, विद्युत धारा का मात्रक क्या होता है बच्चों? विद्युत धारा का मात्रक होता है एम्पियर। क्या होता है? Ampere. B number is correct answer. Q बराबर I T मैंने किया था, तो I बराबर क्या आया था? Q बटे टी के। तो यहाँ पर यह हो गया था कूलाम, और ये आ गया था समय के सेकंड के। तो कूलाम प्रति सेकंड मतलब क्या हो गया था? कूलाम प्रति सेकंड एम्पियर कहलाता है। एम्पियर क्यों लिखा गया नाम बच्चों? एम्पियर था साइंटिस्ट का नाम, वैज्ञानिक का नाम था ये, जिन्होंने जिन्होंने सबसे पहले इसको बताया था वैज्ञानिक ने, उनका नाम था, जिन्होंने खोज की थी इसकी, ठीक है, उनका नाम था एम्पियर, तो उन्हीं के नाम पर इसका मात्रक रख दिया है। जैसे बल का मात्रक क्या होता है? बल का मात्रक होता है न्यूटन। क्यों होता है? क्योंकि बल को सबसे पहले मापा था किसने? न्यूटन ने, तो इसलिए उनके नाम पर बल का मात्रक रख दिया गया था, ठीक है। तो इसका आंसर बी नंबर। एक माइक्रो एम्पियर को क्या लिख सकते हैं? एक माइक्रो एम्पियर, एक माइक्रो एम्पियर, माइक्रो मतलब क्या होता है बच्चों? माइक्रो मतलब होता है दस की घात छः, तो एक माइक्रो एम्पियर मतलब होता है दस की घात माइनस छः और एम्पियर। कहीं लिखा है क्या? लिखा है सी नंबर। ये तो, ये तो आपका मात्रक परिवर्तन था, C number is correct answer, ठीक है। नेक्स्ट, विद्युत धारा के सतत तथा बंद पथ को कहते हैं। सतत मतलब लगातार और बंद पथ मतलब इस तरह बंद, बंद पड़ा नहीं कि स्विच बंद कर दी, वो वाला नहीं, बंद मतलब घेरा हुआ, ठीक है, घेराव मतलब इस तरह से, जैसे एक बल्ब लगाया था हमने, आपको दिखाया था, इस तरह है और ये कहीं भी खुला नहीं है। देखो यहाँ पर एक फिर बल्ब वो जुड़ गया, बैटरी जुड़ गई, ये प्लस हो गया, ये माइनस हो गया सिरा, और इस तरह। तो ये देखो पूरा का पूरा जुड़ा हुआ है, कहीं भी खुला नहीं है। ऐसा नहीं है कि बीच में इस तरह से चला गया है, ऐसा है प्लस माइनस, ऐसा सा नहीं है, बीच में खुला है, मतलब ये पूरा बंद है। ये देखो बंद कर दिया, ठीक है। तो बंद होना चाहिए, बंद पथ, परिपथ को मतलब एक बार अगर धारा जहां से निकल रही है, बैटरी से निकल रही है, अगर लौट करके फिर बैटरी पे आ जा रही है, आ जाती है लौट करके, इसका मतलब कि जो परिपथ है वो पूर्ण परिपथ है और इसको बोलते हैं विद्युत परिपथ, और इसमें आवेशों का प्रवाह पूरा हो रहा है, ठीक है। जहां से चला प्रवाह, प्रवाह वहीं पर फिर आवेश आ गया लौट के, ठीक है। तो वैद्युत परिपथ ये कहलाता है, ठीक है, ओके। अब आज की क्लास यही तक थी बच्चों। ये टाइम टेबल है, टाइम टेबल नोट कर लेना, ठीक है, टाइम टेबल ये नोट कर लो, और इसी टाइम पे हम मिलते रहेंगे, आपकी क्लास सारी इसी, इसी टाइम से चलती रहेंगे, ठीक है। तो तब तक के लिए गुड बाय, मिलते हैं अगले लेक्चर में, ठीक है। और पढ़ते रहो Doubtnut पे, Doubtnut पे जुड़े रहो, अपने डाउट्स दूर करते रहो। हम आते हैं आपकी क्लास का कोर्स जल्दी जल्दी कंप्लीट करवाते हैं बड़े आराम से। और भी मैडम टीचर्स आपकी लगी हुई हैं, जैसे पूजा मैम है, विपिन चौबेसा सर हैं, और इसके साथ साथ अक्षय सर हैं, भूमिका मैम है, सभी लगे हुए हैं। मैं खुद Vipin Singh Sir, जिसको मैं आप, आपके सामने जो मैं बैठा हूँ Physics पढ़ा रहा हूँ, तो हम लोग मिलकर के आपकी क्लास कंप्लीट करवा देंगे। तब तक के लिए गुड बाय, खुश रहो, पढ़ते रहो।